नमस्कार, स्वागत है सभी anganbari बहनों का आज के इस नए वीडियो में। मैं रितेश कुमार, आज मैं आप सभी anganbari बहनों को बताने जा रहा हूँ पोषण ट्रैकर ऐप में एक बहुत बड़ी समस्या चल रही है। वो समस्या है दैनिक ट्रैकिंग को लेकर। दैनिक ट्रैकिंग को लेकर समस्या ये है कि जब भी आप सभी anganbari सेविकाएं अपना हाजिरी बनाने जाती हैं स्कूल चलाने के बाद, तो उस समय क्या होता है कि सभी राज्यों की anganbari सेविकाएं एक ही बार अपना हाजिरी बनाती हैं। लगभग दो या तीन बजे के आसपास में सभी सेविकाएं अपना हाजिरी बनाती हैं। तो उस समय क्या होता है, सर्वर पे बहुत ज़्यादा लोड होने के कारण आपका जो हाजिरी है वो हाजिरी सबमिट नहीं हो पाता है, काफ़ी समय लगता है, उसके बाद सबमिट हो जाता है। तो आज मैं आप सभी anganbari बहनों को बताने जा रहा हूं कि आप सभी anganbari सेविकाएं चंद मिनटों में अपना हाजिरी कैसे बना सकती हैं और इसमें आपको हाजिरी बनाने में समय भी नहीं लगेगा और आपका हाजिरी और अटेंडेंस सभी सुरक्षित बन जाएंगे। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जिससे कि आप अपना हाजिरी सबसे पहले बना सकती हैं और आपको इसमें कोई भी समस्या नहीं होगी। तो आज की ये वीडियो सभी anganbari बहनों के लिए काफ़ी यूज़फुल है। आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को सभी anganbari बहनों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी अपना हाजिरी समय पर बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो देखिए, आप लोग ध्यान से समझिएगा कि आपको अपना हाजिरी कैसे बनाना है। जैसे कि हमने यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन कर लिया है। यहाँ पे दैनिक ट्रैकिंग का जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इसी में आपको हाजिरी बनाना होता है। तो देखिए, आपको क्या करना है, हाजिरी बनाने से पहले आपको अपना डाटा को ऑफ कर देना है, यानी ये जो नेट वाला ऑप्शन है आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद आपको पोषण ट्रैकर ओपन करना है। जैसे कि आप ऑफलाइन मोड में पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो बेनिफिशरी वाला ऑप्शन है वो उसको खोलेंगे। खोलने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी बच्चा या कोई भी गर्भवती धात्री का यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं दिखाएगा, यानी कि अभी आप लोग ऑफलाइन मोड में हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि दैनिक ट्रैकिंग का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा offline mode can store latest three days data only. यहाँ पे ब्लैक कलर में आप देख सकते हैं नीचे शो कर रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे ऑफलाइन तो हो चुके हैं। अब देखिए कैसे हम फटाक से अपना हाजिरी बना लेते हैं। जैसे कि आज आपने anganbari केंद्र खोला, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा आपसे कि जब आप एक बार anganbari केंद्र का स्टेटस हाँ पर सेट हो जाता है तो आप इसे बदल नहीं सकते हैं। तो उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो ठीक वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस ठीक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप ठीक वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो आंगनबाड़ी केंद्र खोला गया वो सबमिट हो चुका है। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बच्चों का उपस्थिति है, उपस्थिति ऑटोमेटिक ही ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपके केंद्र में कितने बच्चे आज पढ़ने आए हैं, उन बच्चों का हाजिरी बनाना है। तो हम यहाँ पे आपको समझाने के लिए कुछ बच्चों का यहाँ पे नाम सिलेक्ट कर ले रहे हैं। चौदह बच्चों का नाम यहाँ पे सिलेक्ट कर ले रहे हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है। अटेंडेंस बनाने के बाद आपको क्या करना है, सीधे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपका जो अगला स्टेप है वो खुल के आ जाएगा, जैसे कि एस सी एम। तो आज किन बच्चों को दोपहर में खाना परोसा गया, गर्म पका भोजन, तो उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आपको याद रखना है कि हमने उपस्थिति में कितने बच्चों का हाजिरी बनाया है, उतने ही बच्चों का हमको इस एस सी एम वाले में सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र में आए हैं उतने बच्चों का फिर से हम एस सी एम वाले में भी सिलेक्ट कर दिए हैं। सिलेक्ट करने के बाद फिर से हम नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो फिर से अगला स्टेप है वो खुल के आ जाएगा। देखिए ये जो ऑफलाइन मोड है इसमें आपको कोई भी झंझट नहीं होगा आपको हाजिरी बनाने में। आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो फटाक से नेक्स्ट स्टेप आपका खुल के आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप खुल के आ जाएगा सुबह का नाश्ता। तो फिर हमको वही सिलेक्ट करना है जिन बच्चों का हमने उपस्थिति और एस सी एम में जिनका नाम डाला है। तो हम यहाँ पे फिर से उन बच्चों का यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए हमने फिर से यहाँ पे सुबह का नाश्ता जिन बच्चों का दिया है उनका भी नाम यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं हमने सभी स्टेप पूरे कर लिए हैं। जैसे कि आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला गया, बच्चों की उपस्थिति, एस सी एम, सुबह का नाश्ता, तो सभी डिटेल्स हम यहाँ पे फिल कर चुके हैं। और देख सकते हैं ये ऑफलाइन मोड में जब आप लोग करेंगे तो आपका जो डाटा है वो ऐसा दिखाएगा, यानी कि ये आपका ऑफलाइन मोड में कार्य हो रहा है। जब आप लोग अपना नेट ऑन करेंगे तो ये सारा डाटा आपका सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। उसके बाद लास्ट स्टेप जो है वो गतिविधि है, तो हमको गतिविधि को भी सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हमने ज्ञान संबंधी कौशल और व्यक्तिगत स्वच्छता के बारे में बताया, तो उसको भी हमको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद जो अंतिम स्टेप है उसको हम यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका जो डाटा है वो ऑफलाइन मोड में एंट्री हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑफलाइन मोड में आपका सारा डाटा अपलोड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ये जो डाटा है वो आप, वो आपका थ्री डेज़ के लिए वैलिड रहता है। आप थ्री डेज़ के अंदर आप कभी भी एक बार ऑनलाइन हो जाएंगे तो आपका जो डाटा है वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। तो चलिए हम इसको ऑनलाइन मोड में कर देते हैं।
जैसे कि हम यहाँ पे ऑफलाइन थे, अब इसको हम क्या कर रहे हैं, इसका डाटा ऑन कर दे रहे हैं। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे डाटा ऑन कर दिए तो यहाँ पे ग्रीन का जो साइन है वो दिखा दिया कि अब आप ऑनलाइन हो चुके हैं। तो अब ये जो आपका आज का जो हाजिरी है वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। तो आप लोग इसी प्रकार से अपना हाजिरी बनाइएगा। जैसे कि हाजिरी बनाते समय आप अपना डाटा को बंद कर दीजिए, फिर हाजिरी बनाने के बाद आपका जो डाटा है उसको ऑन कर दीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी anganbari बहनों को आज की ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को सभी anganbari बहनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि और भी anganbari बहनें हैं जिनको ये समस्या हो रही है वो अपना हाजिरी समय पर बना सकें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।